नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में सौगत कहता हूँ इस वीडियो में मेरे पास आप सभी स्टुडेंट के लिए कुछ इंपोर्टेंट अप्ग्रेट इंफोर्मिशन है जन्वरी के महीने में गौर्रमेंट ने एनॉंस किया था कि 10% resolution implement किया जाएगा सभी स्टुडेंट के लिए जो जन्रल केटेगरी के हैं जो economically weaker section के society से belong करते हैं तो उसी के regarding जीपमर का जो prospectus है उसमें 10% resolution था economically weaker section के लिए लेकिन जीपमर के prospectus अब update हो चुका है एक नया notification आया है जीपमर के website पर और इस वीडियो में मैं आपके साथ यह detail शेयर करना चाहता हूँ तो यहाँ पर जो notification है जीपमर के website पर उसमें ऐसा लिखा गया है कि यह जो EWS यानि economically weaker section के लिए reservation था उसे अटा दिया गया है और उसके जो 10% seat था वहाँ general category को वापस include कर दी गई है EWS quota has with had and will be considered under UR यानि general category तो यह नया prospectus में क्या change हुआ है वो हम देख लेते हैं अगर आप खुछ चेक करना चाहते हैं तो आपको चिपमर के website पर भी मिल जाएगा general category के लिए 55 seats पूडुचेरी में और 19 seats कराई के campus में है अब यह changes क्या हुआ है और क्यों हुआ है कितना हुआ है जैसे मुझे इसके बारे में और ख़वर मिलेगा मैं आपके शायर कर दोगा लेकिन अगर जिपमर के examination में ऐसा हुआ है तो हम expect कर सकते हैं कि NEET 2019 के examination में भी यह changes हो और यह जो 10% reservation है नीट examination में general category के student के लिए उनके ही 50% quota में से दिया जाएगा तो यह वीडियो हम यही जमाट करते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो और ऐसी वीडियो आदेखना चाहते हैं तो नीचे जो like का बटन है जो subscribe का बटन है उन्हें दबाना मत भूलिए धन्यवाद